कि एगाइस वेलकम बैक टू माई नीव लॉग वीडियो सो दोस्तों आप इस देख सकतों आप मैं हूँ अभी डिम्पल का वाडिया जो की बहुत ही बहुत है उनके बिल्दिंग के बाहर जो की नाम हो उनके बिल्दिंग का वास्तों फ्लॉट नंबर 49 जो की जुह में तो च लिए इसी के साथ में मैं आपको बताता हूं डिम्पल का वाडिया के बारे में बहुत कुछ बताने वाला हूं जो की आपको नहीं पता होगा और पता होगा तो बहुत कुछ ही लोग को पता होगा तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि डिमपल कबार या बॉलिवूड की बहुती बैतरीन एक्ट्रेस है जो की जोने मुवी यानी सत्तर के दसक से लेके अभी तक वो बॉलिवूड में अपनी एक छाप छोड़े हुए है और हमेशा कोई न कोई मुवी में अभी भी काम करती रहती है तो मैं आपको इनके बारे में चलिए बता देता हूँ इन्होंने 15 साल से कम उम्र में वोल्यूड में डेबिव कर चुके थे और इन्होंने अपने 15 साल की उम्र में ही इन्होंने वोल्यूड के सबसे पहले अभिनेता रहे जिसे लोग काका के नाम से भी जाना करते थे यानि कि राजेस खना सर राजेस खना से इनोंने पंदर साल की यूम्र में ही साधी कर लिये थे उसके बाद इनकी पहली फिल्म भोबी जो कि राजकुमार लेजेंड एक्टर के साथ में आई थी और इनकी दो बेटिया हैं जिनका कि एक डिम्पल ट्विंकल खना ट्विंकल खना जो कि अक्षे कुमार की आज के लिट में पत्नी हैं और दूसरी छोटी इनकी बेटी रिंग की खना हैं और ये 12 साल तक साधी के बाद फिल्मों से दूरी बनाई थी उसके बाद उनके साधी में आपको ये ब्लोग में दिख है डिम्पल कवाडिया का घर जो की बहुत ही बैतनी एक्टर है और जो की जुहूं में है अगर आप जुहूं बीच आते हो तो वहां से आप आ सकते हो इनका घर देखने के लिए ठीक है मिलते है इसी के साथ में नेक्स वीडियो में तभी के लिए टैक क्या रब बाए